हेलो फ्रेंड्स जैमा बगला मुझे अंदरासी बहुत ठंडी है यहां पर और मुझे सब ने कहा कि मा ऐसा सब कुछ हो गया तो भाई देखे काम की सर्दा सबको अपने आप मिलेगी इलेक्शन का भी काम चालू है अभी फिलर मेरा फोकस पूरा पूरा लोग सभा के सब्विधान उन्हों ने लिखा था आज सब आरक्षन के लिए तो शायद याद होगा कि उन्होंने भी कहा था सबको क्या आरक्षन ले लोकल तुम्हें आरक्षन की ज़रूत पड़ेगी लेकिन किसी ने बात नहीं मानी तो आज वही सब चीजे हो रही है और जीत तो मेरी पक्की है कि आज मैं छे तार beef को या अलाउंसमेंट कर रही हूं कि 14 कश अप्रेल को है बाबासाब आमडटकरजी का जन्रम दिन है ना 14 अप्रेल जैनती नहीं तो नहीं लेगिन जैनती के बाद 14 अप्रेल के बाद दस दिनों में कभी बीत हो हम लोग ने एक ताम तारिक त ब्लधाना में हमने 100 लड़के की दलित समाज की जो बॉद्ध समाज की लड़कें उनकी दलिता समाज की लड़केया हैं उनकी मलब जैभीम वाली लड़के उनकी शादी का मैंने लिया और गरीब लड़के Flash जो सक tokens जितना हो सके शेयर कीजिए तो जरूरी नहीं कि 100 या 200 लड़कियों हो 200 लड़कियों बुल्धाना में हमने ये शादी का पूराव किया है और हमारे साथ बहुत सारे लोग साथ देने वाले थे लेकिन किसी का रिप्लाइ नहीं आया तो नो इशू कोई रिखे कोई साथ दे च जिम्मेदारी मेरी हमारी एक टीम रहेगी अब उस टीम को पूरा डिकलर नहीं किया है वस उस टीम को सारा डिकलर करेंगे लेकिन ये बात पक्की है कि इसको पूरी-पूरी जिम्मेदारी विद्यारी भी निभा रही है और मेरे साथ मेरे बुल्धाना के जो सेरानी बाबा करके देंगे तो हमने वोंबे चैसी जगह पे शहर में शाधिया नहीं हो सकती क्यों कि बंबे जैसे चाहँ में खाने में खर्च करके ये करेंगे तो जो भी भाइब तो धर्म कि हमारे जैभीम समाज की जो भी रहेंगे चाहे कहीं भी रहें महाराश्च की किसी भी कोने मेरे नो इश्यू मेरा नंबर है वाट्सब नंबर है 9 004-19917 9 004-19917 पे मैं सभी को दिल से बोलती हूँ कि वाट्सब नंबर पे आपको एक रुपया नहीं देना है जो भी एक्चुली सिब कहते ना जो सिब ये जैभीम समाज का ही है शादी का तो जो भी बहुत समाज की लड़कें हैं अगर वो अपंग भी होंगी कहते ना कभी कभी हो लड़की वालों की तरफ से 10 जन लड़के वालों की तरफ 10 जन उन 10 जनों के साथ आप अपनी लड़की का नाम लिखाए और हम उनकी हॉल में बकायदा हम आपको जगा बताएंगे आडर्स बताएंगे आपको वहाँ पे दो दिन पहले आना है जो भी फंचन होते हल्दी व लड़कियों के लिए मैं लड़कियों को सोना चांदी दहेज नी देते हैं आपको यह काम करना है जो भी आप आएंगे तो शादी का पूरा खर्चा हमारा खाने का खर्चा हमारा हॉल का खर्चा हमारा शादी के जोड़े का खर्चा हमारा शादी में जो जोड़ा लगेग वो खर्चा हमारा लड़की को दहेज दिया जाएगा लड़की के दहेज में हमारे तरब से लड़की को सामान में रहेगा पलंग रहेगा लड़की के घर का जो सामान रहते हैं पलंग है काबाट है जो भी लड़की का बरतन है बरतन वरतन जो भी सामान दिये जाते हैं वो घ घर का सामान घर के सामान के साथ उनको 就या जायेगा और मैंने प्रण लिया है कि जो भी लडगियां रहेंगी उनको लड़कियों को मैं अपनी तरफ से सोना चांदी्ष ने करूँग claim तो मैं अपनी तरह उसे लड़कियों को कम से कम यह दहज भी दूँगी और साथ-सात में दहज के सामान के सासथ मैंने सोचा है लड़कियों को कि जितनी भी लड़किया आएंगी देखे स्कूति देना ये देना नौट इशू, स्कूटी देंगे, वो लड़का लेके जाएगा, वो करेगा, कौन सा इंसान, कौन से स्टेट से आ रहा है, कहां से आ रहा है, हमें नहीं पता, लेकिन हमने हर एक लड़की के लिए 51,000 रुपया रखा है, जो भी लड़की, ये लड़कों के लिए नहीं, ये देंगे, मेरी तरफ से कन्याधान का गिफ्ट रहेगा, इक्यावन अजर का गिफ्ट रहेगा, प्लस घर का देंगा, इसमें मुझे किसी से कोई मदद कुछ नहीं चाहिए, मैंने कुछ लोगों को संगटन जुटाने को देखा था, लेकिन वो लोगों ने शायद मुझे इ यह आलाउंसमेंट करूंगी, कि बात पकी है, चाहे सो लड़किया हो, चाहे दोसो लड़किया हो, हर लड़की की शादी के जिम्मेदारी हमारी रहेगी, मैं पूरे यूटुब पर बता रही हूं कि बुलढ़ाना में शादी होगी, जहां पर भी शादी होगी, वहां पर आपको लड़की वालों के तरफ से दस जन रहेंगे, लड़के वालों के तरफ से दस जन रहेंगे, एक्ष्टा परसन एक भी नहीं रहेगा, आपको सीफ करना क्या है, आपको अपने खर्चे से आना है, वहां पर दूला दूलन के जोड़ा हमारी तरफ से रहेगा, खाना हमारी तरफ से यह दहेच पूरा रहेगा प्लस एक्क्याउन हजार रुपय हम आपको मैं और मेरे मेरे परिवार मेरे मिश्टर हैं मेरा बेटा है मेरी बेटिया हैं हम पांच जैन मिलके हर लड़की को यह दहेच देंगे ऐसी बात है और फिर आप अपने घर पे प्रस्थान क क्या बोलते हैं प्रकाश अंबेटकर जी जरूर आएंगे बहुत कम लोग जानते हैं लेकिन में बहुत अच्छे से जानती हूं तो मुझे पूरा भरोसा है कि इस समाज समाज के कल्यान में वह कभी पीछे नहीं हटते हैं तो मुझे पूरा भरोसा है कि जब हम यह 100 लड़ हंडेट पसंद कोशिश करूंगी यह वाला गिफ्ट में एक्चुली इनके हाथ से दिलवाने वारी थी क्या नामें दीपक केदार जी कहास से कि दीपक केदार जी अपने हाथ से सबको 11,000 लड़कियों को अपने हाथ से दे लेकिन मैंने सुबह से कल से 2-3 वार उन्हें मैस आशिरवात के तौर पे दिया जाएगा बाकी तो जो दहेज बालग सामान है घर का सामान रहेगा पलंग रहेगा कबाट रहेगा घर का घरगूती बरतन बरतन जो भी एक लड़की का सामान होता है दहेज में वो दिया जाएगा उसकी साडियां दी जाएगी मेरी आदत है आपको कोई पालर वाली कुछ भी नहीं लाना है सब लड़कियों को तैयार करना सारा सारा सिस्टम हमारा है कि आपको यह करना है कि आपको हमें अपना लड़की का नाम देना है आपका नाम देना है और अभी से नाम लिखाने अभी से जब नाम लिखाएंगे तभी हम आपको एक महिना पहले मलब जब बुल्धानहें हमने जो दीवाली के टाइम पे पंधाल बना रहे पंधाल के बाद उसके पहले जो हम काम करेंगे उसा का रखा जाएगा की वो किया बोलते हैं पंधाल जो बनाया जाएगा उसके बाद अमको एक तारीक दे बीच से पचीफ के साथ और लड़के वालों को भी ओने होता दे के आपको मलब तोटल आप लोग के परिवार को 20 जन दुल्हा-दूलन के साथ 20 जन को आपको वहां पर आना पड़ेगा ऐसी बात है और शादी करके शादी हो जाएगी शादी रिशेप्शन होने के बात जैसे शादी रिशेप हो सकता है कि मैं कोशिश पूरी करूंगी नहीं तो फिर और भी हमारे मानने यह बहुत है सबको बुलाया जाएगा बकाइदा उनको आशिरवा दिलवाया जाएगा और आशिरवा प्रक्रिया पूरी होने के बाद आप सबको विजाई दी जाएगी तो मैं चाहती हूँ कि इस काम में आप सब मेरा साथ दें जो जो बाबा साथ आउम बेडघर जी को मानते हैं इस पून्य काम में आप सब मेरा साथ दें और मेरे नंबर पर अपने अभी से नाम लिखाना शुरू करें技 यह सारा का मेरी बेटी प्राणजल सेट कर रहे बहुत सारे लोगों का नाम जब आप मुझे देंगे तो मेरी प्रांजल मेरी बेटी प्रांजल उसको लिष्ट बनाएगी और आपको बकायदा वाट्सप पर सारी चीज़ों की जानकरी ली जाएगी जै मारता दी जै मारा जै भी